के क्याम के अधिकांश विधायक ने भाजपा में जाने की बाद से इनकार कर दिया है और ऐसे में सचिन पाइलेट के समक्ष दो ही विकल्प अबश्ते हैं कॉंग्रेस पाइलेट में बत और विधायक रहकर अपना विरोध दर्ज करवाना या फिर अलक से शेत्री पाइलेट की घोशना करना देखे सियासी उथल पुथल के बीच आज ये ख़वर सामने है कि आखिरकार इतने समय से सचिन पालेट पर सबकी नजरे बनी हुई थी ये माना जा रहा है कि आगे की रणनीती उनकी क्या कुछ रहने वाली है चुकि अब पार्टी ने उन्हें पिसे से चीफ और उपमुख्यमंत्री पत से हटा दिया है इसके बाद आगे क्या रणनीती रहती है उस पर आज प्रेस कॉन्फरेंस में जानकारी दे सकते हैं और ज़्यादा जानकारी के साथ जी मीडिया समादा था मनोहर विश्णोई हमारे साथ जूर चुके हैं मनोहर देखिए सचिन पालेट पर सबकी नजरे बनी हुई थी पालेट ने जो रणनीती शुरू से बना रखी है और बिल्कुल किसी तरीके से और चारिक जान नहीं आ पारा है वैसी रणनीती अभी तक जारी है लेकिन एक जानकारी सब मेडिया वालों को और नेश्टर वालों को उनके करीबी लोगों ने दिया प्रेस वारता करेंगे अधी पूरी बात है अधी अधी से रूबरू होंगे पहले दस बज़े कर दिया है अभी गांगे और यसा होगी इसको लेकर भी की सब्स्स बना हुआ है लेकिन यह जानकारी मेल रही है अगली रणनीती के लिए पाइनियल नहीं हो यह पिस वज़े से ये तेरी हो रही है और बताया जाए रहा है कि जैसे ही ये फाइनल हो जाएगी उनकी डील या पिस जिससे जो रननिती बननी है वो तह हो जाएगी उसके बाद जो है ससीन पालेट मेडिया से रूग रोग ने शुकि शुरूश है मौन है और नौफचारी और जो पॉलिटिशन जानना चाहते हैं कि सब्सक्राइब पूरे जो बगावती पेवर है उसके आखा कारण क्या रहा है वो जानना चाहते हैं लेकिन अभी तक उनका टाइम जगह तेह नहीं हुए है कि पार्टी ने उन्हें जो पद है उससे हटा दिया है उसके बाद कही जो है वो साफ होती हुई नजर आई लेकिन अगर कल रात की बात की जाए तो आपने भी देखा होगा ट्विटर वार एक तरीके से छड़ गई अगर विश्वेंद्र सिंग के बयान की बात की जाए तो ये कहा गया कि ये तो 2020 मैश सा अब क्या माना जाए आज का दिन राद वीडियो वाइरल किया गया उससे तोड़ा सा साफ हुआ इतने लोग और कहां पर हैं लेकिन या ट्विटर वहर जो है शोचिल मीडिया के मादें से वर्चुल जो इस तरीके से बात करी जा रही है उसमें और रूगरू आकर कहने में बहुत फारक होता है और देखने माली समाम जानकारी देने के लिए और यही उम्मेद की जा रही है कि सचन पालेट अब प्रेस कॉंफरेंस करकर आगे की रणनीती को जनता के समक्ष पूरी तरीके से क्लियर करते है और इससे पहले रारसान में कॉंग्रिस की राजनीती से सचन पालेट का पत्ता साफ हो गया है लोगत